कोरोना महामारी के चलते बदल रही है दुनिया और अब बदल रहे हैं cricket के नियम भी। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ नीव गोस्वामी और आप देख रहे हैं मुझे India News Sports के यूट्यूब चैनल पर। cricket जगत की दुनिया में लगातार cricket को लेकर अब एक्सपेरिमेंट हो रहे हैं। अगर हम बात करें South Africa की तो South Africa में 27 जून को Centurion में एक match खेला जाएगा। इस match को नाम दिया गया है एट ए साइड। अब ये match क्या होता है ये आपको समझा देते हैं, थोड़ा पेचीदा है लेकिन समझेंगे लेकिन समझेंगे तो ज़रूर समझ में आएगा। अगर हम बात करें इस match की तो इसमें तीन टीम होंगी। teams का नाम होगा Eagles जो कि AB de Villiers की टीम होगी, वाइट्स जो कि Quinton de Kock की टीम होगी, Kites माफ़ कीजिएगा Kites जो कि Quinton de Kock की टीम होगी, और वहीं Kingfishers जिसको Kagiso Rabada उसका नेतृत्व करेंगे। अब इस match में क्या है, इसे एट ए साइड क्यों नाम दिया गया है? एट ए साइड इसलिए इस टीम को नाम दिया गया है क्योंकि इस टीम में सिर्फ आठ प्लेयर्स खेलेंगे। बेसिकली cricket जो है गेम वो 11 प्लेयर्स का है, लेकिन इस match में हर टीम में सिर्फ आठ प्लेयर्स खेलेंगे। आठ प्लेयर्स क्यों खेलेंगे, अब हम इसको थोड़ा सा और एलोबरेट करते हैं। 36 ओवर का ये match होगा, तीनों टीम एक साथ खेलेंगी, हर एक टीम को छः ओवर खेलने का मौका मिलेगा। यानी कि अगर दो टीम के दो टीमों के बीच में match हो रहा है तो 12 ओवर का वो match होगा और 6 ओवर बॉलिंग करती हुई टीम खेलेगी, 6 ओवर बैटिंग करती हुई टीम खेलेगी। 18 ओवर के बाद एक इंटरवल लिया जाएगा। और अब आपको इसके आगे के नियम कुछ बताते हैं हम आपको। सबसे इंटरेस्टिंग नियम इसका आप जानेंगे ना तो आप हैरान हो जाएंगे। सबसे इंटरेस्टिंग नियम इस पूरे match में ये है कि जो आखिरी प्लेयर होगा, यानी कि अगर सात प्लेयर खेल चुके हैं तो आखिरी जो आठवां प्लेयर है वो बेसिकली आउट नहीं माना जाएगा। हालांकि ये होता है कि जो आखिर जो अगर हमारा दसवां प्लेयर अगर आउट हो जाता है तो ग्यारहवें को शायद आने का मौका भी नहीं मिलता। उसको अगर आउट अगर वो आउट भी नहीं होता है तो भी उसको कहा जाता है कि आप जाकर डगआउट में बैठिए, आप जाके स्टैंड्स में, आप जाके डगआउट में बैठिए, आपका कोई काम नहीं है। तो यहाँ पर बेसिकली क्या होगा कि अगर जो आठवां प्लेयर है वो जब खेलेगा उसको सिर्फ और सिर्फ दो रन, चार रन या छह रन बनाने का मौका दिया जाएगा। यानी कि अगर वो गलती से नॉन स्ट्राइकर एंड पर एक रन लेके चला गया तो उसकी स्टंप वहां से उखाड़ दी जाएगी। तो ये इस match में सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। ये एक नया तरीके का एक्सपेरिमेंट है, देखना होगा कि कितना सफल ये एक्सपेरिमेंट रहेगा क्योंकि कोरोना वायरस के चलते अब पूरी दुनिया की cricket बदल रही है। South Africa भी लगातार एक्सपेरिमेंट कर रहा है। अब डिविलियर्स पर यहाँ पर एक नज़र डालते हैं। डिविलियर्स ने ऑलमोस्ट संन्यास ले लिया है इंटरनेशनल cricket से। डिविलियर्स अब यहाँ से वापसी कर रहे हैं, तो हो सकता है अगर डिविलियर्स यानी कि एबीडी का अगर यहाँ पर प्रदर्शन अच्छा हुआ तो वो आगे भी इंटरनेशनल match में South Africa की तरफ से खेलते नज़र आ सकते हैं। ऐसा बहुत बार हुआ है कि जो संन्यास लेते हैं प्लेयर्स वो दोबारा से वापसी करते हैं और तहलका मचा देते हैं। तो आप कितना एक्साइटेड हैं इस एट ए साइड cricket को देखने के लिए, ये हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और साथ ही साथ हमारे इस India News Sports के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।